तो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं गुरु के विशेष रिजल्ट की, विशेष शुभ रिजल्ट की, जिसमें गुरु पाँच महीने तक आपको अत्यंत शुभ परिणाम देंगे। तो अगर आपका वृषभ राशि है या फिर आपका वृषभ लगन है तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए, वृषभ अगर आपका लगन है तो गुरु आपके मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और वो अक्टूबर में यानी 30 अक्टूबर से वो Rahu के प्रभाव से मुक्त हो जाएंगे। तो Rahu के प्रभाव से मुक्त होने के बाद 31 दिसंबर तक यानी इस पूरे साल तक, उसके बाद भी वो वक्री स्थिति में रहने वाले। तो एक तो ये टाइम फ्रेम निकल के आ रहा है, उसके बाद जो एक टाइम पीरियड निकल के आ रहा है जब तक वो मेष राशि में गोचर करेंगे वो अगले साल का मई तक का निकल के आ रहा है। तो ये शुरुआती जो यहाँ पे हम फर्स्ट फेज की बात कर रहे हैं उसमें लगभग दो महीने मान लीजिए और उसके बाद आप जो पाँच महीने का लगभग समय मान लीजिए। तो ये जो समय है वो आपको कैसे अपना प्लान करना है वृषभ राशि और लगन वालों को, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। काफ़ी कुछ आपको इसमें सीखने को मिलेगा नया और काफ़ी कुछ आपको जानकारी भी मिलेगी साथ में। तो सबसे पहले तो आप ये देखिए कि Rahu जो है, Rahu 30 अक्टूबर से अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं, जिसकी सीरीज़ मैंने ऑलरेडी पूरी अपलोड कर दी है। उसमें अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो देख सकते हैं अपने वीडियो को चेक करके, और प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे देखिए सबसे मेन बात ये निकल के आ रही है कि Rahu का जो प्रभाव है 30 अक्टूबर के बाद Rahu तो क्योंकि मीन में प्रवेश कर जाएंगे, लेकिन यहाँ पे गुरु मेष राशि में ही रहने वाले हैं और Rahu भी ऐसा नहीं कि Rahu निकलते ही जब वो मीन में चले जाएंगे तो गुरु उनके प्रभाव से पूर्णतया ही मुक्त हो जाएंगे। कुछ हद तक थोड़ा बहुत प्रभाव उनके ऊपर फिर भी रहेगा, लेकिन क्योंकि मूवमेंट लगातार हो रही है गोचर में, इसलिए यहाँ पे गुरु वक्री जरूर रहने वाले, लेकिन Rahu फिर भी उनसे दूर जा रहे हैं। तो अब कहीं ना कहीं गुरु इस वक्री काल में वो स्लो हो जाएंगे और यहाँ पे आपका एक जो टाइम पीरियड निकल के आ रहा है ये 31 दिसंबर का टाइम पीरियड तो आपको कैसे प्लान करना और उसके बाद का जो टाइम पीरियड है आपका लगभग पाँच महीने का, उसकी प्लानिंग आपको किस प्रकार से करनी है। तो सबसे पहला हम लेते हैं अपना दिसंबर तक का टाइम पीरियड। अब देखिए दिसंबर तक का जो टाइम पीरियड है उसमें मेरा सजेशन आपको यही रहेगा कि कोई भी नई प्लानिंग ना करें। साथ ही क्योंकि गुरु बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं तो बारहवें भाव में गोचर करने की वजह से आपके जितने भी कार्य पेंडिंग हैं उन कार्यों को सबसे पहले पूरा करें, उसके बाद ही आप आगे बढ़ें। तो जो नई प्लानिंग करनी है आपको वो आप अगले साल के पाँच महीनों के लिए ही प्लान करें। इसके अलावा अभी तक दिसंबर तक एंड तक आपको जो काम ऐसा लग रहा है जहां पे कुछ काम पेंडिंग रह गए हैं उन कार्यों को आप पूरा कर सकते हैं। तो मान लीजिए आपका अपने कार्य क्षेत्र से रिलेटेड, अपने जॉब से रिलेटेड कोई भी ऐसा काम जो आपका पेंडिंग है, हो सकता है आपने कहीं डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरीफाई नहीं करे हैं, कहीं आपने जमा नहीं करवाए, और भी बहुत सारे ऐसे आपके काम हो सकते हैं।
या फिर मान लीजिए आपका जॉब कहीं पहले चेंज हुआ था और आपने अपना स्थान परिवर्तन नहीं किया है, तो निवास स्थान में आप परिवर्तन कर सकते हैं अपने जॉब के प्लेस के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे मेन समस्या ये आ रही है आप लोगों को कि अगले साल का प्लान आप किस प्रकार से कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपके लिए ये जो दो महीने वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो अगले पाँच महीने आने वाले हैं, जो नए साल का टाइम पीरियड आने वाला है, उसकी सारी की सारी जो प्लानिंग है वो आपको अभी करनी है दिसंबर तक। अब दिसंबर तक आपको क्या-क्या प्लानिंग करनी है, तो सबसे पहले तो देखिए आपको अपने जो भी पेंडिंग काम है, जो भी आपके एक तो पेंडिंग खर्चे हैं, कुछ आपका कोई भी पेंडिंग कंपटीशन वगैरह का कोई ऐसा काम है या कोई आपको तैयारी करनी है, वो सारी तैयारी आप करके रखिए। इसके अलावा आपके घर में किसी का भी कोई ऑपरेशन वगैरह होना है, किसी बड़े बुजुर्ग को कोई समस्या है, या आपके घर में आपकी माता जी का कुछ दिक्कत चल रहा है स्वास्थ्य का, तो उनका इलाज आप जल्दी से जल्दी करा लीजिए जब तक गुरु मार्गी ना हो तब तक। अब आपका कोई अगर प्रॉपर्टी वगैरह का काम पेंडिंग है जो आपने पहले सोचा था, प्लान किया था, बट वो नहीं हो पाया, उसके ऊपर फोकस कीजिए। और आपको कहीं ना कहीं विदेश जाना है या विदेश सेटल होना है, उस तरफ भी आप ध्यान दे सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई आध्यात्मिक यात्रा करनी थी, आपको कोई अपने रिसर्च पर्पज़ के लिए जाना था विदेश, तो आप उनके लिए भी प्लान कर सकते हैं। तो ये सारा जो टाइम पीरियड है आपका 31 दिसंबर तक का टाइम पीरियड बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि आने वाले समय की जो तस्वीर है वो यहीं से बुनी जाएगी, यहीं से वो तैयार की जाएगी। अब आप अगले जो पाँच महीने हैं उनको आप कैसे प्लान कर सकते हैं अगले नए साल के महीने। तो नया साल का जो महीना होगा उसमें सबसे खास बात तो ये रहेगी कि गुरु मार्गी हो जाएंगे, और गुरु मार्गी होने के साथ साथ अब लगभग Rahu का पूर्णतया प्रभाव उनके ऊपर हट चुका होगा। तो अब जो पाँच महीने निकल के आ रहे हैं अगले नए साल के, उसमें गुरु अपना पूर्ण प्रभाव देंगे, अपना पूर्ण रिजल्ट देंगे और बिल्कुल शुद्धता के साथ, प्योरिटी के साथ देंगे। क्योंकि Rahu के साथ जब वो थे तो कहीं ना कहीं Rahu का जो एक नकारात्मक प्रभाव है वो उनके ऊपर पड़ रहा था, लेकिन अब गुरु काफ़ी ज़्यादा शुभ परिणाम देने वाले हैं। तो गुरु अब भी कुछ खर्चे ज़रूर करवा सकते हैं, कुछ समस्याएं ज़रूर अभी भी दे सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप विदेश रहते हैं ऑलरेडी तो विदेश में आपका लक बहुत ज़्यादा साथ देगा। कार्य क्षेत्र में आपके विशेष प्रगति होगी। इसके अलावा अगर स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं चल रही हैं, फाइनेंस से जुड़ी हुई समस्याएं चल रही हैं, वो सारी समस्याएं आपकी हल होने वाली हैं। साथ ही साथ आपकी जो प्लानिंग है जो आपने दिसंबर तक करनी है, उस प्लानिंग को बहुत ही अच्छे से आपको करना है, उन कार्यों को बहुत ही अच्छे से आपको ट्राई करना है। तो ये समय आपका जो गोल्डन पीरियड हम मान सकते हैं एक तरीके से, ये आपका शुरू हो जाएगा जनवरी से, जनवरी 2024 से। अब जो गुरु का परिणाम है इसमें वो आपको संतान पक्ष से जुड़ा हुआ हो, संतान की एजुकेशन, आपकी खुद की एजुकेशन, इन सब कार्यों से जुड़ा हुआ परिणाम आपको बेहद शुभ देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपके निर्णय लेने की क्षमता बढ़ेगी, आप में इंट्यूशन पावर बढ़ेगी, आप में किसी भी नए विषय को समझने की या किसी भी एनालिसिस करने की जो क्षमता है, किसी भी विषय के सब्जेक्ट वगैरह में कोई भी जो टॉपिक है उसको एनालिसिस करने की क्षमता आपकी बढ़ने वाली है। तो यहाँ पे जो गुरु का प्रभाव है अत्यंत शुभ मिलने वाला है। स्टूडेंट्स के लिए ये बेहद खास रहेगा। जो स्टूडेंट्स अपने स्टडी पर्पज़ के लिए कहीं ना कहीं विदेश जाना चाहते हैं, विदेश में सेटल होना चाहते हैं, उनके लिए समय बहुत ही उपयुक्त है। इसके अलावा जो लोग अकल्ट के फील्ड में काम कर रहे हैं उनके लिए भी गुरु बहुत ज़्यादा फेवर करेगा। लेकिन यहाँ पे मैरिज से रिलेटेड इश्यूज अभी भी थोड़े बहुत रह सकते हैं अगर आपके चार्ट में गुरु की प्लेसमेंट अच्छी नहीं है तो। साथ ही साथ ये जो गुरु की प्लेसमेंट है ये बेहद खास रहने वाली है और इसका ज़्यादातर आपको शुभ परिणाम देखने को मिलेगा। भले आपका वृषभ लगन है लेकिन फिर भी गुरु का जो परिणाम है अत्यंत शुभ देखने को मिलेगा। साथ ही अगर आपकी इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रांग है, आपकी थर्ड आई बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो कहीं ना कहीं आपको बहुत ही शुभ परिणाम इसके देखने को मिलेंगे, या आपकी जो फीलिंग्स होंगी, आपके जो एक्सपीरियंसेस होंगे वो काफ़ी यूनिक हो सकते हैं। तो एक तो आपको ये देखना है कि सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे प्रभाव आप लोगों को मिलने वाला है फाइनेंस से संबंधित। अगर आप अभी तक स्ट्रगल कर रहे थे किसी भी प्रकार का, कोई केस मुकदमा चल रहा था, कोई और अन्य इस प्रकार की समस्या चल रही थी, बार बार आपको कार्य क्षेत्र में व्यवधान आ रहा था या वर्क प्लेस पे बहुत ज़्यादा कठिन परिस्थितियों से आपको गुजरना पड़ रहा था, उन सब मामलों में शुभता आने वाली है, उन सब मामलों में पॉजिटिविटी आने ही वाली है। तो आप अब तक अगर तैयारी नहीं किए हैं आने वाले समय के लिए, तो गुरु के लिए आप विशेष तैयारी जरूर कर लें नए साल में। तो नए साल के जो पाँच महीने हैं वो बेहद खास हैं और गुरु अपना पूर्ण प्रभाव, अपना पूर्ण शुभ प्रभाव उनमें आप लोगों को देने वाले हैं। अब ये डिपेंड करेगा आपके चार्ट में गुरु की प्लेसमेंट कैसी है, क्या आपको गुरु की महादशा या अंतर्दशा चल रही है, तो उस हिसाब से परिणाम कम या ज़्यादा हो सकते हैं और गुरु की प्लेसमेंट के हिसाब से आपको कुछ रिजल्ट शुभ या अशुभ भी हो सकते हैं। तो ये आप अपने चार्ट के हिसाब से प्लान कर सकते हो, लेकिन इस गुरु के आपको अत्यंत शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे पाँच महीनों में। तो फिलहाल ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।